श्री नाथ जी गुरु जी को Alakh Aadesh, माँ भगवती को Alakh Aadesh, रांची वाले Bhairava बाबा को Alakh Aadesh, आप सभी को आदेश आदेश। विषय बड़ा गंभीर, बहुत महत्वपूर्ण और ऐसा विषय जो आप लोगों में बहुत लोग मुझसे पूछते रहते हैं कि हमें साधना में सफलता नहीं मिल रही, ये आभास नहीं हो रहा कि साधना में सफलता मिल रही है कि नहीं मिल रही है। पहला विषय तो ये कि अगर आप लोगों ने साधना की है और आप लोगों को आभास नहीं हो रहा है कि साधना आप लोगों ने सही किया है या गलत किया है, तो मैं आने वाले समय में एक आप लोगों को साधना दूंगा एक सप्ताह का। अगर कोई शक्ति आप लोगों ने सही में साध ली होगी तो वो प्रत्यक्ष आपके सामने आके खड़ी हो जाएगी, या जिस भी तरीके से वो अपना प्रत्यक्ष होने का प्रमाण देती है वो प्रत्यक्ष होने का प्रमाण देगी। दूसरा विषय ये कि बहुत बार साधक ऐसा होता है कि साधक ऐसा सोचते हैं कि शक्ति प्रत्यक्षीकरण का मतलब हुआ कि शक्ति सामने आके खड़ी हो जाए। ज़रूरी नहीं है कि हमेशा आपके दृष्टि से ही शक्ति प्रत्यक्ष हो। कई बार शक्ति आपके जो सुनने की शक्ति है उससे प्रत्यक्ष होता है, कई बार शक्तियाँ जो है आपके छूने की शक्ति से प्रत्यक्षीकरण करते हैं, ठीक है। तो बहुत सारा तरीका होता है जिससे शक्तियाँ खुद को प्रत्यक्ष साबित करती हैं। कई बार वो किसी चीज़ को गिरा के, किसी चीज़ को खटखटा के ये बताती हैं कि हम आ चुके हैं, आपने हमें सिद्ध कर लिया। तो जब भी किसी साधना को करें तो ये समझ लें कि हर शक्ति आपके सामने दृष्टि के सामने प्रत्यक्ष नहीं हो सकती, और जो शक्तियां दृष्टि के साथ प्रत्यक्ष हो सकती हैं वो मैं आपको आने वाले समय में एक साधना दूंगा। एक सप्ताह का साधना करिएगा। अगर प्रत्यक्षीकरण वाली मतलब दृष्टि से प्रत्यक्षीकरण वाली शक्ति होगी तो आपके सामने प्रत्यक्ष हो जाएगी। लेकिन एक विषय और कि दृष्टि से प्रत्यक्षीकरण तभी होता है जब आप पूर्ण रूप से जागृत हों, आपकी सारी इंद्रियां जागृत हों, आपके सारे चक्र जागृत हों और आप इतने मजबूत हों कि आप उस शक्ति को बर्दाश्त कर सके। जैसे क्या कि अगर मान के चलिए वायु है तो वायु का एक वेग है, अगर आप वायु के वेग को बर्दाश्त नहीं कर सकते तो वायु पूरे वेग से आपके सामने आएगा नहीं, क्योंकि उससे आपको हानि हो जाएगी और आपने उसको सिद्ध कर रखा है। तो बहुत सारी चीजें होती है साधनाएं में जो आप लोगों को जानना चाहिए। लेकिन ऐसे भी साधक हैं जिनको पता ही नहीं होता है कि वो कर क्या रहे हैं। देखो, YouTube में मैंने अभी आ, कितना सौ साधना दे दिया होगा या सौ से कम दिया, अस्सी साधनाएं दी होंगी।
अभी अस्सी वीडियो में अस्सी साधनाएं, अस्सी मंत्र, दस तो यक्षिणी साधना का मंत्र, ठीक। अभी उसमें मंत्र दिया है, विधि दिया है, मैंने डिस्क्रिप्शन में लिख दिया है हालांकि कि जब तक गुरु का परामर्श ना हो और आपको आपका दिशा बंधन, आसन बंधन और खुद का आत्मबंधन करना ना आता हो तो साधनाएं ना करें। लेकिन फिर भी इन साधनाओं को करके अगर आपको सफलता नहीं मिलती है तो इसका क्या मतलब? तो मैं आज आपको बताऊंगा कि आपको साधनाएं में सफलता क्यों नहीं मिल रही। जो सबसे ज़रूरी चीज़ देखा गया है और जो सबसे महत्वपूर्ण हम लोगों ने त्रुटि देखी है अपने साथी में, संगियों में या फिर जिनको सिखाते हैं, वो होता है त्रुटि उच्चारण का। देखो, साबर मंत्र का अगर आप जाप कर रहे हैं तो साबर मंत्र में क्या है कि वो लोकल भाषा में बनाया गया था, हुँ? तो अजीब सा होता है साबर मंत्र। जैसे Kali का जो मंत्र है जिनको मैंने दिया, तो ओम सिंघौ दत्तो बिगौ वा धड़ित धड़ धड़ात ध्यान मान भवानी दत्त नाम दे नाशनम तोड़यंती सीरांसी रक्त पीवंती है। तो अभी इसको मैं जब जाप करता हूँ तो मुझे पंद्रह से बीस मिनट लगता है ऐसे पढ़ने में। अभी क्या है कि अगर साधक हैं, उनको पता है कि वो मुझे तो बीस हजार इसका जाप करना है, वो क्या करेंगे, ओम सिंह दत्त बिगौ धड़ित धड़ धड़ात ध्यान मान भवानी दत्त नाम दे नाशनम तोड़यंती है। तो समझ रहे हो वो किस चीज का जाप कर रहे हैं उनको ही पता नहीं चलता। आप जैसे वीर की साधना करने लगे, ओम बाम वीर की साधना कर रहे, बामत देव्या बड़ोते क्या ग्रासे पुरुष की माला बामत चलाई टोना से मंगर बुध की रात, मतलब एक एक शब्द ऐसा है कि दूसरे शब्द से वो अलग होता है। अब उसको अगर आप संख्या गिनने के चक्कर में अगर जल्दी से पढ़ते हैं, आप संख्या तो पूरा कर लेते हैं, लेकिन क्या है कि आप उस शब्द को, उस वाइब्रेशन को उत्पन्न ही नहीं कर पाते। दुनिया का सबसे जो बड़ा मंत्र है वो क्या है? वो ओम है। ओम से सब कुछ निकला हुआ है। मैंने अभी पिछले वीडियो में बताया कि ओम जो लिखा जाता है और ओम जो पढ़ा जाता है दोनों अलग है, दोनों का वाइब्रेशन अलग होता है। आप ओम पढ़ते हैं, लेकिन पढ़ना क्या चाहिए? ओम, है ना। तो वो जो वाइब्रेशन है, वो वाइब्रेशन की कमी होने के कारण सबसे पहला जो त्रुटि साधना में आती है, उसके चलते साधनाएं सिद्ध नहीं होती। दूसरा, आज के डेट में साधक वर्ग में बड़ा अच्छा एक प्रचलन है कि वो टू the point follow करते हैं साधना को। मतलब इतना माला, ये मंत्र और ये मूर्ति, तीन मोह है साधना का, माला, मूर्ति और मंत्र। मंत्र उठाया कहीं से, उसमें लिखा हुआ है कि हर रोज इक्कीस माला करना है। तो मंत्र के बाद दूसरा ध्यान रहता है, पहला तो दृष्टि उस मंत्र पे जहाँ लिख के रखा है, क्योंकि याद करके कोई आज के डेट में साधना करता नहीं। दृष्टि उस पेपर पे जिसपे उस उस मंत्र को लिखा है। दूसरा जो प्री कॉन्शियस माइंड है वो लगा हुआ माला पे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। और तीसरा अगर कुछ बचा कुचा ध्यान है तो वो फोटो पे लगा हुआ है या मूर्ति पे लगा हुआ है, ठीक है। तो इससे क्या होता है कि जब आप मंत्र जाप करते हैं, मैंने पहले भी बोला है मंत्र जाप किसके लिए होता है? मंत्र जाप होता है शक्तियों के लिए, शक्तियों को जागृत करने के लिए। और वो शक्तियां कहाँ हैं? वो शक्तियां आपके अंदर होती हैं, वो शक्तियां कहीं बाहर नहीं होती। आप भगवती Kali को बाहर खोजोगे तो नहीं मिलेंगे, आप Bhairava बाबा को बाहर खोजोगे तो नहीं मिलेंगे, वो आपके अंदर की शक्ति है। क्यों? क्योंकि एक महाशून्य से एक ओमकार निकला और उस ओमकार नाद से हम सभी उत्पन्न हुए हैं। तो उस एक ही शक्ति का हम सब पार्ट है। आप समझ रहे हो? जैसे कि आप अभी इस मोबाइल पे या लैपटॉप पे मेरा इस इस बात को सुन रहे हो, तो जिस स्क्रीन पे आप देख रहे हो और जिस स्पीकर फोन पे आप सुन रहे हो और वो जो टच पैड है, सब एक ही मोबाइल का पार्ट है। वैसे ही ये ब्रह्मांड जो है एक ही एनर्जी का फॉर्म है, उसी का फॉर्म हम भी हैं, उसी का फॉर्म वो शक्तियां भी हैं। तो मैंने हमेशा आप लोगों को बोला है कि वो शक्तियां आपके अंदर है और उनको जगाना होता है। तो जो आपका जो कॉन्शियसनेस है ना, जब आप मंत्र जाप करते हैं तो ये माला, मूर्ति और मंत्र से हटके होना चाहिए। आप जब मंत्र जाप करते हैं तो आपका ध्यान होना चाहिए आपकी चेतना पर, ठीक है। आपका माइंड कितना एक्सपैंड कर रहा है उस मंत्र के जाप को, आपके शरीर को कितना फायदा हो रहा है उस मंत्र के जाप से, और आपकी sprituality कितनी बढ़ रही है उस मंत्र के जाप से। समझ रहे हैं? मतलब अगर मैं मंत्र का जाप करूंगा तो मैं ये नहीं सोचूंगा कि उस मंत्र जाप से आ, मुझे प्रत्यक्षीकरण हो रहा है, आ, मैं अभी मूड चला सकता हूँ, या इस तरह की फजूल बातें हम नहीं सोचेंगे। हम क्या सोचते हैं, जब आप मंत्र जाप कर रहे हैं तो आपको ये ध्यान में रखना है कि आपके मस्तिष्क पे उस मंत्र जाप का क्या फायदा हो रहा है। क्या आप पहले नेगेटिव थे, आप पॉजिटिव हो गए, या फिर ऐसा हुआ कि आप पहले पॉजिटिव थे फिर नेगेटिव हो गए, या फिर अब आप ज़्यादा अच्छा किसी चीज़ का को एनालाइज कर सकते हैं। दूसरा, आपको ये देखना चाहिए कि आपकी शारीरिक क्षमता किसी मंत्र जाप या किसी साधना में कैसी बढ़ी है। मतलब आप उसको पढ़ते हो तो आपको पढ़ने के बाद आप फ्रेश फील कर रहे हो, या फिर आपको बिल्कुल निंद्रा अवस्था आ जा रही है, या फिर दूसरे दिन आपको ऐसा लग रहा है कि आप कमज़ोर हो गए हो, ठीक है। तीसरा कि किसी भी साधना को करने के बाद आपको ये देखना चाहिए कि आपका आध्यात्म में रुचि बढ़ा है कि नहीं। एक साधना करने के बाद आपको ऐसा फील हो रहा है कि नहीं कि आप दूसरा साधना करें, या ऐसा लग रहा है यार ये कैसे भी करके ये साधना का ग्यारह दिन खत्म हो, इक्कीस दिन खत्म हो और हम जो है इस साधना को बंद कर दें। तो जब आप साधना करते हैं तो साधना में माला, मंत्र और मूर्ति के बदले ये ध्यान दें कि आपके मस्तिष्क, मस्तिष्क, शरीर और आध्यात्म में उसका क्या असर पड़ रहा है। और एक बात बहुत महत्वपूर्ण विषय है कि अगर आपका साधना सफल नहीं हो रहा है, उसका कारण ये भी हो सकता है कि आपने जो सोचा है कि इस साधना से ये होगा, मतलब जो गोल होता है वो गोल आपका गलत है। अब देखो जैसे कि भारत में नक्सल मूवमेंट शुरू हुआ, तो नक्सल मूवमेंट फेल क्यों हुआ? क्योंकि वो चाइनीज रेवोल्यूशन पे बेस्ड था। कैसे बेस्ड था चाइनीज रेवोल्यूशन पे? चाइनीज रेवोल्यूशन में वहाँ पे राजतंत्र था, तो वहाँ पे जब नक्सल मूवमेंट हुआ, वहाँ जब माओइस्ट का मूवमेंट हुआ, तो उन लोगों ने गांव को चारों तरफ से घेरा, ठीक है, और गांवों के बीच में शहर था, तो चारों तरफ गांवों पे कब्जा किया, फिर शहर पे हमला किया। उससे क्या हुआ कि शहर उनके कब्जे में आ गया और उसके बाद फिर इन लोगों ने ऐसे करते करते राजतंत्र को ख़त्म किया। लेकिन भारत में डेमोक्रेसी है, एक आर्मी है पूरे भारत की, हाँ, यहाँ कोई राजतंत्र है नहीं। तो उन लोगों ने सबसे पहले जब भारत में नक्सल मूवमेंट चालू हुआ तो उन लोगों ने अपने दुश्मन गलत चुना, क्योंकि यहाँ राजतंत्र है नहीं, प्रजातंत्र है। मोडस ऑपरेंडी उनका गलत हुआ, ठीक है, उनका गोल गलत था, क्योंकि वो चाइनीज़ रेवोल्यूशन में राजा को हराना था, यहाँ डेमोक्रेसी को हराना था, तो नक्सल मूवमेंट भारत में फेल हुआ। उसी तरीके से आध्यात्म का गोल क्या है ये जानना जरूरी है। अगर आप आध्यात्म या साधना ये सोच के करते हैं कि आपको किसी तरीके का सुपरनैचुरल पावर मिलेगा, आप वहीं पर फेल हो जाते हैं साधना में, क्योंकि साधना का लक्ष्य हमेशा बड़ा होना चाहिए। साधना का लक्ष्य क्या होता है? साधना का लक्ष्य होता है कि आप एक अलग स्तर पर उस परब्रह्म परमेश्वर के साथ एकाकार हो जाए, ठीक है। अब एक विषय और, ये तो मतलब गोल की बात हो गई, तो ये आप समझ लो कि जब आप साधना करते हो ना तो बड़ा सोचो, छोटा सोच करके साधना मत करो कि इसको, इस साधना को करके मैं किसी को आकर्षित कर लूँगा, किसी महिला को या किसी पुरुष को प्रभावित कर लूँगा, ये सब मत सोच के किया करो। साधना और क्यों नहीं होता? साधना इसलिए नहीं होता क्यों, क्योंकि आप रात में शराब पी के सोते हो, उसके बाद सुबह उठते हो, उसके बाद ऑफिस जाते हो, उसके बाद थके हारे आते हो, फिर बैठ जाते हो साधना करने पे। साधना में बहुत इम्पॉर्टेंट एक पार्ट है योगा करना। मैंने आप लोगों को पहले भी बताया है कि आसन को सिद्ध करना बहुत ज़रूरी होता है। साधना बिना आसन सिद्ध किए नहीं हो सकता है। आपका शरीर जब तक फ्लेक्सिबल नहीं होगा, आपका शरीर में जब तक वो जो कॉस्मिक एनर्जीज होता है वो नहीं आएगा, तब तक आप साधना में सफल नहीं हो सकते। आपने देखा होगा बहुत सारे अघोरी होते हैं जो कि बैठे रहते हैं, शराब पीते हैं, फिर भी उनका काम होता है, क्योंकि उन लोगों ने वो स्टेज पार कर लिया है। आप लोगों ने अभी तक उस स्टेज को पार नहीं किया है, बहुत ज़्यादा योगा नहीं कर सकते तो एटलीस्ट अपना आसन सिद्ध कर लीजिए। चाहे तो आप अघोर आसन में घंटों बैठने का प्रैक्टिस कर लीजिए, या फिर पद्मासन में आप बैठ जाइए, मतलब वज्रासन में बैठ जाइए। आप जिस भी आसन में बैठ सकते हैं उस आसन में बैठने का आप सबसे पहले प्रैक्टिस डालिए। अगर आप एक साधना में बैठे हैं तो ऐसा नहीं होता कि अभी आप वज्रासन में बैठ गए, फिर आप अघोर आसन में बैठ गए, फिर आप पद्मासन में बैठ गए, ऐसा नहीं होता। आसन सिद्धि बहुत ज़रूरी है और आसन सिद्धि आप तभी कर पाएंगे जब आप हमेशा साधना करेंगे। एक और महत्वपूर्ण विषय, साधना लोग क्यों करते हैं? जैसे मेरा मेरी बातें होती हैं लोगों के साथ, मैं पूछता हूँ कि आप साधना क्यों कर रहे हो, ये वो, तो मैक्सिमम लोग ना फ्रस्ट्रेट होकर साधना करते हैं। क्यों फ्रस्ट्रेट होकर साधना करते हैं? कि मुझे व्यापार में वृद्धि नहीं हो रही तो मैं साधना कर रहा हूँ, मेरे मेरी गर्लफ्रेंड ने मुझे छोड़ दिया है मैं साधना कर रहा हूँ, मुझे बहुत प्रचंड बीमारी है मैं साधना कर रहा हूँ। ठीक है, ऐसा करने से क्या होता है ना कि आपका साधना का कोई मतलब नहीं रह जाता। ठीक है, जीवन का उद्देश्य क्या है? जीवन का उद्देश्य है खुशी, खुश रहना। ठीक है, खुश रहने का दो तरीका है। एक तो आप सोचोगे कि खुश रहने का ये तरीका है कि आपका जो भी दुख दर्द है वो खत्म हो जाए, ठीक है, या एक तरीका इसका यह ये होता है कि आप खुशी को ढूंढें। लेकिन लोग क्या है कि वो खुद को दुखी करते हैं। अब जैसे एक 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 विषय बताओ, अगर आपको कोई बीमारी है, ठीक है, आप उससे दुखी हैं, तो आप उस दुखी को सोच के दुखी हो जाओ, या फिर उस बात को समझ लो कि आपको ये बीमारी है और उसके अलावा जो जीवन है उसमें आप खुश रहो। कोई व्यक्ति आपको छोड़ के चला गया, आप उसको लेके दुखी हो, उसके अलावा भी तो पूरा ज़माना और उसके आने से पहले भी पूरा ज़माना था, ये सोचो। तो साधना का जो उद्देश्य होता है यहीं पे फेल हो जाता है। साधना का उद्देश्य ये कहता ही नहीं है कि आपको आ, किसी ने धोखा दे दिया तो आप आगे साधना करने, आपको किसी चीज़ का दुख है, किसी चीज़ की कमी है तो आप आगे साधना करने, ना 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 ना, मारने चले हो शेर और गिन रहे हो मच्छर अभी। तो जब शेर मारने चले हो ना तो शेर के हिसाब से ही अपना पूरा कंसंट्रेशन रखो। देखो, और एक चीज़, कॉन्शियसनेस जो होता है ना, जो चेतना होता है, जो हमारा शरीर है वो तीन भाग में बना है। एक तो एस्ट्रल बॉडी है, मतलब जो मैं बोलता हूँ कि भगवान के बराबर हमारा भी शरीर है, ठीक है, हम और भगवान एक है, हम ब्रह्मास्मि, ठीक है। उसके बाद वो वो पूर्ण चेतना वाला शरीर हो। उसके बाद एक एस्ट्रल बॉडी होती है जिसको दिमाग कहते हैं, जिसको माइंड कहते हैं, जो हमें सोचने का शक्ति देता है। और तीसरा होता है हमारा फिजिकल बॉडी।
तो जब भी हम साधना के बारे में सोचते हैं ना, तो सिर्फ अपने जो मेरा माइंड बॉडी है, जो मेरा एस्ट्रल बॉडी है, ठीक है, या जो मेरा क्या बोलते हैं उसको, प्रेत शरीर है, उसकी खुशी, उसके दुख के चलते ही हम साधना करते हैं, ठीक है। लेकिन मैंने हमेशा बोला है कि मेंटल, फिजिकल और स्पिरिचुअल वेलबींग साथ में चलता है। तो कभी भी अपने शरीर को उस प्रेत से मत गवर्न होने दिया करो साधना करते समय। एटलीस्ट जीवन में भी खुश रहना है तो लार्जल लार्ज गोल देखो। देखो भगवान ने जब आपको इस पृथ्वी पर भेजा तो क्यों भेजा? भगवान ने आपको इस पृथ्वी पर भेजा मृत्यु के लिए। मृत्यु ही मुक्ति है, ठीक है। जिस समय आप जन्मे उसी समय मृत्यु लिखा जाता है कि आप मृत्यु। आज तक कोई अमर तो हुआ नहीं, मतलब दस लोगों को छोड़ के जिनको अध्यात्म अध्यात्म में अमर अमर माना गया, लेकिन बाकी लोग क्यों आते हैं? ये जो पृथ्वी है ये सबसे बड़ा मसान है। यहाँ इंसान पैदा होता है, यहाँ जीव पैदा होता है मरने के लिए, ठीक है। अब आपको ये डिसाइड करना है कि जिस क्षण आप पैदा हुए और जिस क्षण आप आपकी मृत्यु होगी, तो क्या किसी भी कारण से आप दुखी होकर के यहाँ से जाना चाहते हैं? आपको बहुत तरीके का मौका मिला है। आप आप एक जानवर नहीं है जिसको रंग नहीं दिखता, आप एक कुत्ता नहीं है जिसको सारी ध्वनि नहीं सुनाई दे, ठीक है। आप एक पेड़ नहीं है जो हिल नहीं सके, आप एक पत्थर नहीं हो जिस जो सांस नहीं ले सके। आपके आपको भगवान ने बहुत कुछ दिया है। तो आपको ये सोचना है कि क्या किसी और कारण से आप इस जो पूरा आपको ब्रह्मांड मिला है इसको एंजॉय करने के बदले आप दुखी रहें। तो हमेशा ये सोचना है कि आप जहाँ से आए वहीं आपको वापस जाना। अब कुछ देर का ये ड्रामा है, इस ड्रामा को आप अच्छे से जीना चाहते हैं या खराब से जीना चाहते हैं। तो साधना में अगर सफल होना है तो खुश रहना सीखो। जो आपके लाइफ में कमी है वो तो है ही, उसको एक्सेप्ट करो, और जो खुशी है उसको अपनाओ। साधना में सफल होने के लिए खुश रहना बहुत ज़रूरी होता है। अंतिम बात, योगा का बहुत सारा आयाम है, जैसे राजयोग होता है, हाँ, जैसे हठ योग होता है, जैसे मंत्र योग होता है, ठीक है। तो अलग अलग तरह के योग होते हैं। तो हम लोग बेसिकली मंत्र योग का हमेशा मंत्र योग का प्रयोग करते हैं, लेकिन मंत्र योग के साथ क्या है, आप लोगों को योग आसन का प्रैक्टिस करना चाहिए, ठीक है। योग आसन ज़रूर करिए। और अंतिम रूल, साधना अगर आपको सफल करना है, ठीक है, तो अंतिम रूल उसका क्या है कि पतंजलि ने आठ नियम दिए थे।
जिसमें सबसे पहला था यम। यम का मतलब होता है कि जो कर्म साधक को नहीं करना चाहिए। तो आप बोलोगे गुरुजी अघोर में तो कोई रूल होता नहीं। होता है, मैंने हमेशा बोला है कि तीन रूल होता है अघोर का। एक तो खुद पे ही डिपेंडेंट रहो, दूसरा खुद के लिए रिस्पॉन्सिबल रहो, और तीसरा कि अपने अधिकार क्षेत्र से बाहर किसी के अधिकार क्षेत्र में प्रवेश ना करो। तो जो यम होता है, यम नियम यही कहता है कि किसी के सामान को मत चुराओ, किसी को हर्ट मत करो, ठीक है। फिर नियम आता है। नियम का मतलब होता है जो साधक का नियम है, मतलब नियमित समय पे पूजा, नियमित स्थान पे पूजा, नियमित मंत्र से पूजा, नियमित विधि से पूजा, ठीक है। तीसरा है आसन। आसन का मतलब होता है जिस भी आसन में आप बैठ के पूजा कर रहे हो वो आसन सिद्ध होना चाहिए। रोज आपको एक ही आसन में बैठ करके आ, साधना करनी चाहिए। चौथा नियम जो उन्होंने दिया वो था प्राणायाम का, मतलब आपका आपके सांस पर कंट्रोल होना चाहिए। तो सांस पे जब तक कंट्रोल नहीं होगा, जब तक आपको आपके प्राण पे कंट्रोल नहीं होगा, तब तक आप साधना में सफल नहीं हो सकते, क्योंकि अगर आपका सांस पे कंट्रोल नहीं है तो आपका कंसंट्रेशन कभी नहीं बनेगा, ठीक है। पांचों इंद्रियों पे कंट्रोल था पांचवा नियम। मतलब अगर आप बैठ के साधना कर रहे हैं, आपको मच्छर ने काट लिया, आप बोलोगे हो हो अब तो मुझसे साधना नहीं हो पाएगा, मच्छर काट रहा है मुझे, अरे ये ध्वनि बहुत सुनाई दे रही है। मैंने एक जगह से मेडिटेशन सीखा था, वहाँ सीखने का मुझे ये लाभ हुआ कि आज के डेट में अगर मेरे बगल में कोई लाउड स्पीकर बजा दे तो मेरा ध्यान और ज़्यादा तगड़ा हो जाता है, क्योंकि मुझे एक नियम पता है कि किस तरीके से जो अपने पांच इंद्रियां हैं उसको मैं बंद कर सकता हूँ, ठीक है। उसके बाद छठा नियम है कि एक जगह पर अपने ध्यान को केंद्रित करो। ध्यान को केंद्रित करना और ध्यान करने में अंतर होता है। ध्यान को केंद्रित करने का मतलब होता है कि जब हम किसी एक विषय पे सोच रहे हैं, मान के चलो मैं हनुमान जी की साधना कर रहा हूँ, मैं हनुमान जी के बारे में सोच रहा हूँ तो सिर्फ हनुमान जी के बारे में सोचूंगा। उस समय ना माला, ना गिनती, ना मूर्ति, हाँ, किसी भी तरीके का थॉट मेरे दिमाग में नहीं आएगा। उसको कहते हैं एक जगह पर अपनी धारणा लगाना। उसके बाद आता है ध्यान। ध्यान का मतलब क्या है कि जब आप उस जो परम शक्ति है उसमें खुद को बिल्कुल ही मिक्स कर लेते हो, ठीक है, वहां तक जब आप पहुंच जाते हो तो वो एक ध्यान की ध्यान का मुद्रा होता है। और अंतिम जो होता है वो समाधि की स्थिति होती है, जब आप परमहंस हो जाते हो, जब आप उसमें विलीन हो जाते हो, वो पूर्ण जागृत गुरु होता है जो बहुत कम मिलता है, समाधि की स्थिति में पहुंच जाते हो। तो ये आठ नियम हैं जो कि आप लोगों को अगर साधना करना है, शुरुआत में साधना में सफलता किसी को नहीं मिलता, तो उसमें हड़बड़ाना नहीं और जादू वाला साधनाओं के पीछे मत भागो कि अरे ये साधना मैंने कर ली, अभी देखो वो जो कलम है ना उसको मैं ऐसे गिरा दूंगा। ये सब कोई कोई बहुत बड़ा बड़ी साधना नहीं होती है।
अंतिम मूल मंत्र मैं आपको दे रहा हूँ। अंतिम मूल मंत्र क्या है साधना के? अगर आपका साधना नहीं सफल हो रहा है, उसके पीछे सबसे बड़ा कारण ये होता है कि जिस समय आप साधना करते हैं उस पहले क्षण से आपको इंतजार होता है कि वो शक्ति प्रत्यक्ष हो जाए, और शक्ति के प्रत्यक्षीकरण के लिए आप लोग साधना करते हैं। अगली बार से जब आप साधना करोगे तो शक्ति प्रत्यक्षी प्रत्यक्षीकरण के बारे में बिल्कुल मत सोचना और बस साधना करना कि हे मेरी ये शक्ति, तुम जागृत हो जाओ। शुरुआत में, शुरुआत के दिनों में जब आप लोगों को कुछ ना समझ में आए तो सिर्फ ध्यान से शुरू करो। ध्यान में भी क्या करना है, शुरुआत में सांस पे कंट्रोल करना सीखो। सांस पे कंट्रोल कैसे? जैसे पंद्रह बार पंद्रह की गिनती में सांस अंदर लो, पंद्रह की गिनती में सांस रोको, पंद्रह की गिनती में सांस छोड़ो। उसके बाद अपने थर्ड आई पे आप कंसंट्रेट करो और बस उस पर कंसंट्रेट करते रहो। जो भी इमेज फॉर्म हो रहा है उसको होने दो और बस ये बोलो कि तुम अपने आप को मुझे दिखाओ, कहाँ हो तुम, मुझे दिखाओ, मुझे दिखाओ। तो आपका जो ऑब्जेक्टिव सेट होना चाहिए वो ये होना चाहिए कि जिसके हम अंश है उसमें जाकर के मिल जाए। जब आपका ये उद्देश्य होगा तो आप समझ लो कि कोई भी शक्ति होगी, ठीक है, कैसी भी शक्ति होगी आपके अंदर की, वो जागृत होगी और आप जो है, जो मैंने समाधि की स्थिति बोला, उस समाधि की स्थिति में पहुंच जाओगे। तब उसके बाद आपको वाक सिद्धि मिलती है। और मैं आपको बता देता हूं कि वाक सिद्धि से बड़ी कोई सिद्धि नहीं है पृथ्वी पर। काफ़ी लंबा मैंने आप लोगों को आज आपका समय लिया, लेकिन ये सारी बातें ज़रूरी हैं। आप लोग बोल देते हो कि मेरी मेरी साधना सफल नहीं हो रही है। आप में से खुद एनालाइज करना कि इन सब में से आप लोगों में से कितने लोग योगा करते हैं, कितने लोग माला मंत्र और मूर्ति के पीछे पड़े हुए हैं, कितने लोगों ने आज से पहले अपने दिमाग, शरीर और आध्यात्म के पे क्या अंतर पड़ रहा है किसी साधना को करने का, इसके बारे में सोचा होगा। आप लोगों में से कितने का आसन सिद्ध है कि एक आसन में बैठ के आप छः घंटा साधना कर लें। आप लोगों में से कितने लोग खुश होकर के साधना करते हैं और आप में से कितने लोग सिर्फ फिजिकल बॉडी के बारे में सोच के साधना करते हैं। ठीक है, ये सारी चीज़ें सोचो, इनको एनालाइज करो। जब एनालाइज कर लोगे तो तुम लोगों को पता चलेगा कि कितने कितना समय आप लोगों ने वेस्ट किया। और अब इन सब नियमों को समझ लो। उच्चारण सही करना, माला मंत्र और मूर्ति के पीछे नहीं भागना है। मेरे दिमाग पर किसी साधना का क्या असर हो रहा है, शरीर पे क्या असर हो रहा है, अध्यात्म में क्या असर हो रहा है, ये दूसरा थंब रूल है। तीसरा थंब रूल क्या है कि मेरा गोल क्या है साधना का। मेरे साधना का गोल किसी शक्ति को प्राप्त करना नहीं है, लेकिन उस परम शक्ति में खुद को समाहित करना है। ये गोल लेकर के आगे बढ़ना है। योगा नित्य करो, आसन को सिद्ध कर लो। साधना का जो उद्देश्य है वो पेन से रिलीफ नहीं है, बल्कि खुशी है। और तीसरा, हम जो साधना करते हैं वो अपने फिजिकल बॉडी के लिए ना करके हम लोग अपने जो सुपर कॉन्शियस बॉडी है उसके लिए वो साधना करेंगे। बाकी पतंजलि का जो आठ नियम है वो मैंने आप लोगों को बता दिया। आज के लिए इतना ही। आप लोग अगर मेरे साथ साधना ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं, मेरा एक साधना का ग्रुप है, पेड ग्रुप है, पाँच तारीख से नया सेशन उसका स्टार्ट हो रहा है, तो आप मेरे व्हाट्सएप पे संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा मेरा एक किताब है handbook for paranormal investigator, वो आप लोग खरीद सकते हैं। आ, उसमें ये बताया गया कि मशीनों के द्वारा कैसे आप भूत से बात कर सकते हैं। इसके अलावा आ, मेरे साथ अगर आप लोग अपॉइंटमेंट लेना चाहते हैं तो W W W dot Aghor Tantra Rahasya dot X Y Z मेरा वेबसाइट है। डायरेक्ट बात करने के लिए call me for app download करिए, उसमें रुद्रनाथ सर्च कीजिए, आपको मेरा प्रोफाइल दिखेगा, उससे आप मुझसे कॉल करके डायरेक्ट बात कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। आप सभी को आदेश आदेश अलख आदेश।